अगर आप अभी तक मेरे चनल को सब्सक्राइब ने किया तो इसे सब्सक्राइब कर लेजिए और साथ ही जाथ बेल आइकोन की दबा लेजिए ताकि आप देख सकेंगे मेरे बाय ग्रापिस के वीडियो सबसे पहले सारंग्देब एक प्रस्थिदा संगी डारेक्टर है उन्होंना कई फिल्मों के लिए संगी तायर किये सारंग्देब एक बहुत प्रस्थिद और एक प्रस्थिदा ओरिजिनल कंटेंट पर्डूसर के भाई है जिन नाइन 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 में एक मनरोंजन कंपानी दूर्गा जस्थास की स्थापना किये थे सारंग्देब का जनम और पालन पोसंड उनके पिता और माने मुंबई में किये थे उनके पिता पंडिज अस एक प्रस्थिदा भारेत आदर शास्त्यर गाईख है सारंग्देब न आपने पिता से सबी संगी तक्नीकों को सिखे है सारंग का दावा है कि उनके पिता हमेसा से राय है, उनके संगीत पतियों हमें मदद कना के लिए सारंग देवने 1920 में फिल्म सलिम लंगले पे मात रो के लिए संगीत निजशन करके संगीत की दुन्या में शुरत किये फिल्म में उनका काम इतना अच्छा था कि उन्हें उसी बर्स अपना संगी निदेशन के लिए एक और फिल्म की पेस्कास किया आया था इस प्रकार 1929 में सारा ने फिल्म रिया ही के लिए संगी तेहर किया उसके पास सारा ने म्यूजिक इंडेशन से थोड़ा हाट कर काम किये और अगले बसों में उन्हें कोई फिल्म नहीं दिया गया लेकि 1986 में उन्हें फिल्म नस्यम के लिए संगीत निदेशित करने की पेस्कास किया आया था फिल्म में संगीत को ज़्यादे तर दसों को ने सारा और पसंद किये 1927 में उन्हें फिल्म आस्ता के लिए संगीत रसना और निदेशन किये बाद में 26 में उन्हें उन्हें फिल्म इसिया के लिए रुष्टव भूमिय संगीत की रसना किये उनकी सबसे उलखना करे बाजो दस में आई फिल्म रामान दैपिक में था दो तेरा में उन्होंने अपने संगीत आंखे टू के साथ एक पूरी फिल्म का निदसन भी किये तुर्बागे से कुछ कारणों से फिल्म रिलिस नहीं हुआ सारंग देवे गांडर रेटेड संगीत नहीं दे सके जो अच्छे क्वालिटी वाले संगीत की रसना करने में सके में मेरे वीडियो को लाइक एंड़ से जरूर करिए और आप अगर इसे बाइगरफिस देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सेप करिए और बेल आइकन को दपाने मत भूले क्यूंकि मैं हर अपते आपके लिए इसे वीडियो लाँगा